Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you are watching GEOGRAPHY GURU. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे सीबीएसई के लेटेस्ट अपडेट की, और सीबीएसई की लेटेस्ट अपडेट है सीबीएसई की datesheet. ये datesheet आप तक पहुंच गई होगी, इस datesheet को आपने देख लिया होगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लिया होगा और आपने डिस्कस भी कर लिया होगा कि भाई एग्जाम तो सर पर आ गए हैं। इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, इस वीडियो में हम datesheet को दोबारा से देखने वाले हैं। datesheet को हम रिव्यू करेंगे, datesheet को हम एनालाइज करेंगे और एक स्ट्रेटजी को प्रिपेयर करेंगे। स्ट्रेटजी प्रिपेयर करने का मतलब ये कि हम datesheet को देखने के बाद ये थोड़ा सा, अ, एक प्लान आउट करेंगे कि हमें कहाँ पर कितना फोकस करने की ज़रूरत है। अब देखिए, कुछ सब्जेक्ट ऐसे होंगे जहाँ पर आपको सफिशिएंट टाइम मिल जाएगा बीच में, इन बिटवीन, यानी कि आप रिवीजन ठीक से कर पाओगे। कुछ सब्जेक्ट ऐसे रहेंगे जहाँ पे आपका सिलेबस काफ़ी लेंथी है लेकिन उतना टाइम आपको नहीं मिल पाएगा। क्लास ट्वेल्थ की बात करें पर्टिकुलरली तो उनके साथ कुछ ऐसा भी हो सकता है कि कुछ सब्जेक्ट में बहुत सारा गैप मिल रहा है, यानी कि काफ़ी डेज मिल जाएंगे, और कुछ सब्जेक्ट ऐसे होंगे वहाँ पर उतना टाइम नहीं मिल पाएगा। तो जो बहुत सारे डेज मिलते हैं कई बार वहाँ भी गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि हम थोड़ा सा सुस्त हो जाते हैं कि भाई बहुत दिन रहते हैं, तो उस टाइम को कैसे हमें यूटिलाइज़ करना है वो सब कुछ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहले हम बात करेंगे क्लास टेंथ की datesheet की, उसको हमें एनालाइज करना है, and after that we will discuss the class twelfth science, commerce and humanities के datesheet को डिस्कस करने वाले। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्लास टेंथ की datesheet को। तो देखिए, क्लास टेंथ की datesheet, आपके जो एग्जाम है, बोर्ड के एग्जाम है, वो स्टार्ट हो रहे हैं नाइनटीन्थ ऑफ फैब से। भाई फैब तो जल्दी आ ही गई है, बिल्कुल पास में आ चुकी है। तो नाइनटीन्थ ऑफ फैब को आपका संस्कृत का एग्जाम रहेगा। हम यहाँ पे मेन सब्जेक्ट की बात करें, ओके, तो संस्कृत का आपका एग्जाम रहेगा नाइनटीन्थ ऑफ फैब को, चाहे आपके पास इलेक्टिव है चाहे आपके पास कंपलसरी संस्कृत है। और आपके मेन सब्जेक्ट की बात करें जो सभी स-, अ, स्टूडेंट्स के पास रहेगा, वो रहेगा आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फैब को हिंदी का एग्जाम रहेगा। देखिए, जो फर्स्ट एग्जाम होता है तो वहाँ पे इतना ज़्यादा इश्यू नहीं रहता है, क्योंकि हमारे पास अपने अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि हम लास्ट फोर डेज़, लास्ट थ्री डेज़, लास्ट फाइव डेज़ जितना हमें चाहिए उसी की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम वो टाइम दे पाते हैं उसी सब्जेक्ट के ऊपर। तो हाँ, जिनके पास संस्कृत जो सब्जेक्ट है उनको थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि भाई हिंदी पहले से रिवाइज करके साइड में रख लें, ठीक, क्योंकि आपको सिर्फ वन डे मिलेगा, वन डे है, that is not sufficient to revise properly, उसमें आप ठीक तरीके से रिवाइज नहीं कर पाओगे, थोड़ा सा प्रेशर भी हो जाता है और एग्जाम के बाद हम थोड़ा टायर्ड भी फील करते हैं, तो उनको थोड़ा सा ध्यान रखने की नीड है। अदरवाइज जब हम हिंदी की बात करें तो आपका ट्वेंटी फर्स्ट को एग्जाम है, ओके, तो आप सेवनटीन, एटीन्थ, नाइनटीन्थ और ट्वेंटी, यानी कि फोर डेज टोटल है आप लगा सकते हो हिंदी के लिए, वो काफ़ी रहेगा आपके लिए। यानी कि आप सेवनटीन तक आप बाकी सब्जेक्ट को कॉमनली लेकर के चलिए, जो आपकी रूटीन में प्रिपरेशन चल रही है, रिवीजन चल रही है, उसी को लेकर के चलिएगा। और सेवनटीन के बाद सेवनटीन टू ट्वेंटी फर्स्ट को आपका एग्जाम है, तब तक आप हिंदी के ऊपर ही ओनली फोकस करेंगे। उसके बाद देखिए फैब ट्वेंटी सिक्स को आपका इंग्लिश का एग्जाम है और यहाँ पर आपको twenty second, twenty third, twenty fourth और ट्वेंटी फिफ्थ, ओके, तो यहाँ पर आपको पूरा टाइम मिल रहा है, फोर डेज मिल रहे हैं, that is more than enough, काफ़ी रहेगा। तो यहाँ पर भी आपको कुछ अलग से ट्राई करने की नीड नहीं है, पहले आपकी रूटीन में जो रिवीजन चल रही है उसको आप चलते रहने दीजिएगा। उसके बाद आपका इंग्लिश के बाद नेक्स्ट जो एग्जाम रहेगा वो साइंस का रहेगा। साइंस में आपके पास 27 है, 28 है, 29 है और फर्स्ट है। फोर डेज़ आपको मिल रहे हैं और फोर डेज़ आपके लिए काफ़ी रहेंगे। थ्री डेज़ में आपने मान लीजिए बायो किया, फिजिक्स किया, केमिस्ट्री किया और फोर्थ डे में आपने दोबारा से पूरे सिलेबस को रिवाइज़ किया, एक क्विक रिवीजन आपने वहाँ पे दी, तो भी आपका रिवीजन मस्त तरीके से हो जाएगा। ऐसा ही आपके पास अगर होम साइंस है, गर्ल्स के पास जो गर्ल्स स्कूल है वहाँ पे ये ऑप्शन अवेलेबल होता है और होम साइंस अगर उनके पास है तो वहाँ पे आपके पास वन डे मिलेगा होम साइंस के लिए। तो होम साइंस एक बेसिक सब्जेक्ट है और उसमें कुछ ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाना है, सिलेबस भी बहुत लिमिटेड होता है, तो यहाँ पे वन डे आपके लिए इनफ है। उससे पहले अगर आपको लगता है कि पहले अगर आपके ठीक से एग्जाम नहीं हुए हैं, क्लास टेस्ट वगैरह नहीं हुए, तो उसको हमें पहले से प्रिपेयर करना पड़ेगा, अदरवाइज़ आपके फाइनल रिवीजन के लिए वन डे इज़ इनफ. उसके बाद आपका S S T social science का सिलेबस की अगर बात की जाए तो देखिए जिनके पास होम साइंस नहीं है, ये मान के चलिए कि फाइव परसेंट स्टूडेंट्स हैं उनके पास होम साइंस है, उनके लिए साइंस के डायरेक्ट बाद एस एस टी का सोशल साइंस का एग्जाम रहेगा। तो यहाँ पर आपके पास थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है और सिक्स्थ है, फोर डेज है। अब फोर डेज में आप ईजिली अच्छे तरीके से रिवाइज कर पाओगे। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी। जैसे आप थर्ड की हम बात करें तो हमारे पास सेकंड का भी तो है, इवनिंग का आपके पास टाइम रहेगा, तो सेकंड को आपको मैप वर्क प्लस एक सैम्पल क्वेश्चन पेपर करना है। ओके, अगर हम एसएस की स्ट्रेटजी की बात करें तो मैप वर्क और सैम्पल क्वेश्चन पेपर है, आप सेकंड ऑफ मार्च को साइंस के एग्जाम के बाद ही कर लोगे। थर्ड की अगर बात की जाए तो आपके दो सब्जेक्ट आपको कवर करने हैं थर्ड को, यानी कि थर्ड ऑफ मार्च को। थर्ड ऑफ मार्च को आपको इको के फोर चैप्टर्स है, जो कि एग्जैक्टली फोर चैप्टर है नहीं, थ्री पॉइंट टू फाइव चैप्टर ही कहेंगे, क्योंकि आपका ग्लोबलाइजेशन जो चैप्टर है, ग्लोबलाइजेशन में बहुत कुछ नहीं रहा है, डिलीट हो चुका है। तो इसके साथ साथ इको के साथ साथ आपको रिवीजन करनी है पोल साइंस की। ओके, पोल साइंस के कितने chapter, first second and third chapter को आप निपटा डालोगे, ये थर्ड को हो जाएगा। फोर्थ को अगर बात की जाए तो आपका हिस्ट्री जिसके 3.25 चैप्टर है, यानी कि साढ़े तीन चैप्टर भी नहीं है, प्लस में आपके पोल साइंस के रिमेनिंग जो टू चैप्टर्स है वो हो जाने चाहिए। ये फोर्थ को हो गया। और फिफ्थ को आपकी complete geography plus again map हो जाना चाहिए, मैप के ऊपर फोकस ज़्यादा होना चाहिए। ओके, तो ये हो गया। सिक्स्थ को आप दोबारा से कंप्लीट सिलेबस की को रिवाइज कर पाओगे। ओके, यानी कि हमें ये नहीं जाना कि बहुत स्लो लेकर के चलना है। इसके लिए अगर प्रॉपर तरीके से रिवाइज करना है, सिलेबस काफ़ी लेंथी है, तो आपको जो सेकंड ऑफ मार्च है उस डे को यूटिलाइज करना पड़ेगा। आपको मैप वर्क और वन सैम्पल क्वेश्चन पेपर है वो सोल्व करके रखना है, ताकि आप नेक्स्ट थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ को ठीक से रिवाइज कर पाओ और सिक्स्थ को आप क्विक रिवीजन दे पाओ, क्योंकि क्विक रिवीजन में ये भी होता है कि कुछ टॉपिक्स आपको लगता है कि ये ठीक से नहीं है तो उनके ऊपर फोकस भी करना है, बाकी मोटे तौर पर देखना भी है, तो ये सब कुछ आपका हो जाएगा। तो यहाँ पे भी कोई इश्यू नहीं आना चाहिए। उसके बाद अगर देखा जाए मैथमेटिक्स, तो यहाँ पे आपको eight nine ten three days मिल रहे हैं और थ्री डेज़ में मैथमेटिक्स की रिवीजन हो जाएगी, क्योंकि रिवीजन में ये होता है कि आपको सॉल्व करके देखना है और जब हम सॉल्व करके देखते हैं तो मेनली ये होता है कि हम खुद को रीचेक करते हैं एक तरीके से कि क्या ये सब कुछ ठीक से जा रहा है। कुछ टॉपिक्स है जो इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो आपकी जो फर्स्ट रिवीजन है वो आपकी सेवन इवनिंग से स्टार्ट हो जाएगी, सेवन एट और नाइन को हो जानी चाहिए और टेन को है आप दोबारा से एक रिवीजन दे दोगे। क्लियर? क्योंकि डाउट्स भी रहेंगे तो वो डाउट्स भी आप साथ साथ देखोगे कि जो टेन रहेगा उस दिन हमें वो भी देखना कि जहाँ पे हम अटक रहे हैं, लटक रहे हैं, तो उसके ऊपर हम फोकस कर पाएँ। तो टेंथ क्लास की ओवरऑल अगर datesheet की बात कीजिए तो बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर की गई, बड़े बैलेंस्ड वे से प्रिपेयर की गई, कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। हाँ, ये ज़रूर आपको श्योर रखना है कि आप इस दौरान फिट रहो। आपको ये भी इंश्योर करना है कि आप कहीं पर भी कोई इस टाइप का फंक्शन अटेंड नहीं करो। आपको ये भी इंश्योर करना है कि आप प्रॉपर फोकस करके इस टाइम को यूटिलाइज़ कर पाओ। और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा कि देखिए ये फाइनल रिवीजन के लिए टाइम मिलता है datesheet के बीच में, उससे पहले आपकी रिवीजन है बहुत अच्छे तरीके से हो जानी चाहिए और उसके लिए आपको प्री बोर्ड एग्जाम है उसको काफ़ी सीरियसली लेना है। तो जहाँ तक टेंथ की बात है तो उसके बाद अगर हम बात करें तो टेंथ की datesheet है दैट इज़ क्वाइट गुड. हम ट्वेल्थ की बात करेंगे। ट्वेल्थ में अगर देखा जाए साइंस स्ट्रीम में, सबसे पहले हम मेन सब्जेक्ट की datesheet को देख लेते हैं। तो यहाँ पे साइंस में फर्स्ट जो एग्जाम रहेगा साइंस स्ट्रीम का वो रहेगा फेब ट्वेंटी सेकेंड को। इंग्लिश का एग्जाम है, इंग्लिश में कोई इश्यू नहीं है। साइंस के स्टूडेंट्स हो तो वहाँ पे बिल्कुल भी इश्यू नहीं है। फिर भी आप twenty twenty first two days at least आप इंग्लिश को दोगे। जिन स्टूडेंट्स को लगता है कि इंग्लिश में थोड़ा सा दिक्कत है, पूरे साल आपने फोकस नहीं किया है, फुल ईयर आप बाकी सब्जेक्ट्स के ऊपर फोकस करते रहो, तो आप नाइनटीन को भी ले सकते हो। ओके, उसके बाद केमिस्ट्री की बात करें तो आपके पास फोर डेज़ मिल रहे हैं, दैट इज़ इनफ. और यहाँ पर देखिए twenty eight, twenty nine and one two three आपके पास फाइव डेज़ प्रॉपर मिल रहे हैं फिजिक्स के लिए, that is more than enough, काफ़ी आपके लिए रिवीजन के लिए। यहाँ पे मैथ्स के लिए भी आपको फाइव डेज़ मिल रहे हैं, that is more than enough. उसके बाद फिजिकल एजुकेशन बीच में आ जाएगा जिन स्टूडेंट्स के पास है, और बायोलॉजी के लिए भी अच्छा खासा आपको टाइम मिल रहा है, तो यहाँ पे कोई भी इश्यू नहीं आ रहा। और जो कंप्यूटर साइंस है, क्योंकि साइंस वाले स्टूडेंट्स के पास मिलेगा, तो इसमें आपका एक लंबा चौड़ा गैप आ रहा है। हालांकि जो आपका सिक्स्थ जो सब्जेक्ट आपने ले रखा है अगर, तो इन बिटवीन जो एग्जाम है तो उसको भी आपको सीरियसली लेना है, ठीक। तो साइंस वाले स्टूडेंट्स के लिए इतना कहने की नीड नहीं होती क्योंकि वो ऑलरेडी सीरियस है, लेकिन फिर भी आप ये ध्यान रखोगे कि ये रिवीजन के लिए आपको टाइम मिल रहा है, वहाँ पे आप कुछ फ्रेश लर्न नहीं कर पाओगे। तो जो लर्निंग का टास्क है, कहीं पर भी आपको डाउट्स हैं तो वो डाउट्स वगैरह आपके Practical exam से पहले क्लियर हो जाने चाहिए। क्लियर।
उसके बाद हम बात करेंगे कॉमर्स की Datesheet की। क्लास ट्वेल्थ कॉमर्स की Datesheet की अगर बात की जाए, मेन सब्जेक्ट्स को ही यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो देखिए ट्वेंटी सेकेंड को आपका इंग्लिश का एग्जाम रहेगा। उसके बाद नाइन्थ ऑफ मार्च को मैथमेटिक्स का एग्जाम रहेगा। एटीन्थ ऑफ मार्च को इकोनॉमिक्स का एग्जाम रहेगा। बहुत गैप है। उसके बाद यहाँ पे देखिए अकाउंटेंसी का एग्जाम है ट्वेंटी थर्ड को। अकाउंटेंसी में ये होता है कि प्रैक्टिस की नीड तो होती है, टाइम मैनेजमेंट मैटर करेगा और जितने डेज़ हमें मिले हैं, फाइव डेज़ हैं, वो काफ़ी हैं आपके लिए। ओके, बीएसटी की बात करें तो बीएसटी में भी आपको थ्री फोर डेज़ मिल रहे हैं, बस इतना ही होता है। थ्योरेटिकल एग्जाम है, ज़्यादा कुछ नहीं होता लंबा चौड़ा। तो यहाँ पर भी सब कुछ ओके है, रिवीजन अच्छे से करते रहिए। अकाउंटेंसी की प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। अकाउंटेंसी में बेसिकली दिक्कत कहाँ आती है कि जो स्टूडेंट्स थोड़े से स्लो होते हैं वो एग्ज़ाम थ्री आवर्स है उनके लिए एग्ज़ाम के, वो कम पड़ जाते हैं, तो वो हमें ध्यान रखना है। उसके बाद हम आर्ट्स स्ट्रीम की अगर बात करें, ह्यूमैनिटीज़ की बात करें तो उनकी Datesheet को देख लेते हैं। यहाँ पे क्या कुछ दिया गया है, कितने डेज़ मिले। तो यहाँ पे देखिए आर्ट्स स्ट्रीम में हम देखें तो ये फर्स्ट जो आपका एग्ज़ाम है वो हिंदी का नाइनटीन्थ ऑफ फैब को होगा। हिंदी चाहे आपके पास इलेक्टिव है या हिंदी कोर है, नाइनटीन्थ ऑफ फैब को आपका हिंदी का एग्ज़ाम रहेगा। ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फैब को इंग्लिश का एग्ज़ाम रहेगा। जो आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं जिनकी इंग्लिश जितनी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है तो उनको एक रिवीजन, बड़े अच्छे वाली रिवीजन है, वो टेंथ या फिफ्टींथ ऑफ फैब से पहले मार लेनी है, क्योंकि यहाँ पर आपको ट्वेंटी और ट्वेंटी फर्स्ट टू डेज़ मिलेंगे और उसमें कई बार कुछ स्टूडेंट्स को जो इंग्लिश में इतने अच्छे नहीं है तो उनको दिक्कत आएगी टू डेज़ में पूरे सिलेबस को रिवाइज़ करने में ठीक तरीके से। तो उससे पहले आपको एक स्ट्रेटजी लेनी है कि जैसे आप फिफ्टीन या सिक्सटीन से लगे, सिक्सटीन, सेवनटीन एंड एटीन, ये थ्री डेज़ इनफ है हिंदी के लिए। और उससे पहले अगर बात की जाए तो आप थर्टीन्थ, फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ, ये थ्री डेज़ आप कंप्लीटली इंग्लिश को दे सकते हो। ओके, उसके बाद आप जब ट्वेंटी और twenty first, twenty and twenty first को दोगे तो आपकी इंग्लिश की रिवीजन ठीक तरीके से आ जाएगी। तो ये थोड़ा सा आपको मैनेज करना होगा। उसके बाद अगर जियो की बात करें तो जियो का सिलेबस देखिए ठीक ठाक सा है, लेकिन उसके अकॉर्डिंग हमें डेज भी मिल गए हैं। Twenty third, twenty fourth, twenty fifth, twenty six, twenty seven and twenty eight, six days मिल गए हैं। ओके, तो सिक्स डेज़ आपके लिए काफ़ी रहेंगे। इसमें थोड़ा सा आप प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ चलिएगा। जैसे आपके जो चैप्टर्स है तो उनको आप पर डे में एक टारगेट लेकर के चलोगे कि पर डे में हमें कितना लेके चलना है। देखिए ट्वेंटी सेकेंड को इंग्लिश का एग्जाम है तो उसी दिन आपको मैप वर्क को सॉल्व करना है। ओके, मैप वर्क प्लस आपका एक Sample question paper हो जाना चाहिए। उसके बाद आप three day three chapters per day के हिसाब से लेकर के चल रहे हो। ओके, थ्री चैप्टर्स या फोर चैप्टर पर डे के हिसाब से अच्छे से लेकर के चलिए। तो आपको लास्ट में दो रिवीजन देनी है, यानी कि फर्स्ट रिवीजन है फोर्थ चैप्टर पर डे के हिसाब से होना चाहिए और जो आपका ट्वेंटी एट्थ ऑफ फेब है, उस दिन आप दोबारा से उसको रिवाइज कर पाओ। ओके, तो इस हिसाब से आपकी एक स्ट्रेटजी रहनी चाहिए। और अगर आपको लगता है कि फोर प्लस चैप्टर भी आप कर रहे हो, फाइव भी कर पा रहे हो, तो भी दैट्स ऑल, आप लास्ट टू डेज में एक सेकेंड रिवीजन दे सकते हो। तो टू रिवीजन ज़रूरी हो जाएगी ज्योग्राफी में, ये आपको ध्यान रखना है। और मैप वर्क के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि टेन मार्क्स आपके मैप वर्क के रहेंगे और उसका सिलेबस भी दिया गया है। उसके बाद देखिए फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को सीधा देखिए आर्ट्स वालों के लिए कहाँ है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फेब के बाद फोर्टीन्थ ऑफ मार्च में रीजनल लैंग्वेज का एग्जाम रहेगा। किसी के पास पंजाबी है, तमिल है, तेलुगु है, कन्नड़ है, मलयालम है या मराठी, जो भी लैंग्वेज है उसका एग्जाम रहेगा। एटीन्थ को जाकर के इकोनॉमिक्स का एग्जाम रहेगा, एटीन्थ को। ये भी देखिए बहुत कम स्टूडेंट्स के पास इको रहेगी, तो इको यहाँ इंग्लिश के बाद जिनके पास जियो नहीं है तो बहुत लंबा गैप आ जाएगा। ओके, पोल साइंस आएगी उसके बाद, ये कॉम्बिनेशन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के पास होता है, काफ़ी सारे के पास ये रहेगा। तो जिनके पास जियो नहीं है, इको या पोल साइंस है, तो उन्हें ये ध्यान रखना है कि आपको एटलीस्ट टेंथ ऑफ मार्च तक आप पोल साइंस के ऊपर फोकस कर सकते हो, क्योंकि उसका सिलेबस इतना लेंथी नहीं है लेकिन लेंथी है, क्योंकि यहाँ पे आपको लग रहा है कि एक ही रिवीजन हो पाएगी, तो उससे पहले आप सेवन एट टेन डेज हैं वो पोल साइंस को दे सकते हो। जिनके पास इको प्लस पोल साइंस है उनको मैनेज करने की नीड है। अगर उनके पास जियो प्लस इको है दैट्स ओके, अच्छा है, गैप मिल रहा है। जियो प्लस पोल साइंस है, नीड नॉट टू वरी। उसके बाद हिस्ट्री की बात आ रही है, तो जिनके पास काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास कॉम्बिनेशन रहता है पोल साइंस प्लस हिस्ट्री, तो उनको भी यही करना है कि इंग्लिश के बाद है आप टेन टू ट्वेल्व डेज है वो हिस्ट्री को दोगे, उसके बाद आप पोल साइंस के ऊपर आओगे। ओके, क्योंकि ये डेज मैनेज करने बड़े ज़रूरी है। कई बार ये होता है कि हम ट्रैक से उतर जाते हैं, हम सब कुछ गड़बड़ हो जाता है, हम वापस टीवी में लग गए, वापस सोशल मीडिया के ऊपर आ गए, हमें लगा कि भाई बहुत डेज रहते हैं, तो वहाँ गड़बड़ हो जाएगी। आपको इस टाइम पीरियड में एक टाइम टेबल सेट करना होगा और उस टाइम टेबल को फॉलो करना है कि मुझे four five hours six hours seven hours मुझे स्टडी करनी है, क्योंकि एग्जाम्स आगे आने वाले हैं। संस्कृत कोर की बात करें तो ये थर्टीथ ऑफ मार्च को रहेगा और सोशलॉजी का एग्जाम मेन सब्जेक्ट में देखें तो ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल को रहेगा। लास्ट ईयर भी कुछ ऐसा ही था, सबसे एंड में होगा। जिनके पास सोशलॉजी है तो वो आराम से चिल कर सकते हैं अगर उनके पास पोल साइंस है तो। अगर उनके पास हिस्ट्री प्लस सोशलॉजी है तो उनको उससे पहले कुछ हद तक सिलेबस को रिवाइज करना पड़ेगा जहां पर भी उनको गैप मिलेगा। तो ये रहेगी आपकी Datesheet और इसी के अकॉर्डिंग आपको सेट करना अपना शेड्यूल और अच्छे तरीके से रिवीजन के ऊपर फोकस करना है। इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट्स है, क्वेश्चन है किसी भी टाइप का, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट किया जा सकता है। आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो और ऐसे ही हमारे चैनल को ज्वाइन किया जा सकता है टेलीग्राम के ऊपर, जहां पर आपको इस Datesheet की पीडीएफ भी अवेलेबल करवा दी जाएगी और जिस भी सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है उसके सैम्पल क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ भी आपको अवेलेबल करवा दी जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.